U N के महासचिव antonio guterres ने एक बार फिर से इजराइल हमास युद्ध के बीच गाजा में बढ़ती मौतों को लेकर चिंता जताई है। साथ ही संयुक्त राष्ट्र महासचिव ने गाजा में मानवीय युद्ध विराम की अपील की है। एक समाचार एजेंसी के मुताबिक रविवार को संयुक्त राष्ट्र महासचिव के एक बयान के हवाले से कहा गया कि इस युद्ध में हर दिन महिलाओं और बच्चों सहित कई नागरिकों की मौत हो रही है। उन्होंने कहा कि गाजा में यह सब बंद होना चाहिए। मैं तत्काल रूप से मानवीय युद्ध विराम का आह्वान करता हूँ। आपको बता दें कि हमास और इजराइल के बीच जंग जारी है। सात अक्टूबर को हमास द्वारा इजराइल पर हुए हमले के बाद से ही इजरायली सेना गाजा में हमास के ठिकानों पर कार्रवाई कर रही है। इस युद्ध के कारण गाजा में ग्यारह हजार से अधिक लोगों की जान जा चुकी है। गाजा में मरने वाले लोगों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। हालांकि अभी भी सीजफायर की गुंजाइश नहीं दिखाई देती। इस महीने की शुरुआत में guterres ने गाजा में अल-शिफा अस्पताल के बाहर एम्बुलेंस के काफिले पर इजराइल की ओर से किए गए हवाई हमलों की कड़ी आलोचना की थी। उन्होंने सोशल मीडिया पर कहा था कि गाजा में एक अस्पताल पर हमले से सैकड़ों फलस्तीनी नागरिकों की हत्या से मैं भयभीत हूँ। मालूम हो कि guterres ने बार बार इजराइल को युद्ध रोकने की बात की है। उन्होंने पिछले महीने इजराइल की कड़ी आलोचना करते हुए कहा था कि हमास की ओर से किए गए अपराधों को उचित नहीं ठहराया जा सकता, लेकिन हमले अकारण ही नहीं हुए थे। हालांकि इजराइल की ओर से उनके बयान पर कड़ी प्रतिक्रिया सामने आई थी। इजराइल के विदेश मंत्रालय की ओर से कहा गया था कि guterres संयुक्त राष्ट्र का नेतृत्व करने के लायक नहीं है। वे क्षेत्र में किसी भी शांति प्रक्रिया को बढ़ावा नहीं दे रहे। सभी स्वतंत्र राष्ट्रों की तरह guterres को भी स्पष्ट रूप से कहना चाहिए कि गाजा को हमास से मुक्त करो। आपको यह खबर कैसी लगी, आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें South Block Digital. नमस्कार।